मेरा पहले वाला एजेंट रिबेट देता है, मैं आपसे बीमा क्यों करवाऊं? मित्रों, ये ऑब्जेक्शन नहीं बल्कि एक बहुत बड़ी समस्या है। इसका निदान असंभव तो नहीं, लेकिन कठिन जरूर है। इस समस्या को जन्म देने वाले हम और आप ही हैं और इसे दूर भी हमें और आपको ही करना होगा। ये सब कैसे होगा, ये एक लंबी बहस का विषय है। इसका निदान हम और आप मिल बैठकर ही कर सकते हैं, लेकिन फिर भी जब ग्राहक ऐसी बात सामने लाता है तो उसका जवाब तो हमें देना ही है। इसके लिए आपको खूब मेहनत करके जल्दी से जल्दी अपने आप को एक प्रोफेशनल एजेंट बना लेना है। अपने आप को प्रोडक्ट और व्यवसाय की पूरी नॉलेज होनी चाहिए। ऐसे लोगों को समझाने के लिए मैं उनसे कहता हूं कि सर, मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आपने तो इतनी ईमानदारी से सत्य को हमारे सामने रखा है, वरना लोग तो काफ़ी रिबेट की बात करते हैं। सर, मैं पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि रिबेट है क्या और कौन लोग रिबेट देते हैं। आज प्रतिस्पर्धा का युग है और हम एजेंटों में भी प्रतिस्पर्धा बहुत बढ़ गई है। बिजनेस लेने के लिए गलत तरीके का इस्तेमाल करने की भी होड़ मची हुई है। मेरी समझ में दो तरह के एजेंट होते हैं जो रिबेट देते हैं। पहले तो ऐसे एजेंट जिन्होंने इंश्योरेंस का मतलब जाना ही नहीं और इसे एक साइड बिजनेस की तरह अपनाया है और उनकी समझ में सेवा भावना का कोई महत्व नहीं है। ऐसे लोग ना तो अपने विषय के जानकार होते हैं और ना ही सेवा भावना से काम करते हैं। सर, मैं आपको एक सच्ची घटना सुनाता हूँ। मेरे शहर में एक डॉक्टर रहते हैं। उन्होंने कहीं से भी एक डॉक्टर की डिग्री नहीं ली हुई है। एक डॉक्टर के साथ रहते रहते दवाइयों के विषय में थोड़ी बहुत जानकारी हो गई, इसलिए लोगों को दवाइयाँ देने लग गए और अपने नाम के आगे डॉक्टर भी लिख दिया है। अब बहुत से लोग अच्छे भी मरीज हो जाते हैं, उनकी दुकानदारी भी ठीक ठाक चल रही है। कुछ दिन पहले एक व्यक्ति ने अपने बच्चे को दिखलाने के लिए उनके पास ले गया और डॉक्टर साहब ने कुछ दवाइयां भी दे दी। बच्चे की हालत बिगड़ गई, लोग बच्चे को लेकर अस्पताल दौड़ रहे और इमरजेंसी में बड़ी भाग दौड़ के बाद बच्चे की जान बच पाई।
बाद में पता चला कि उस झोला छाप डॉक्टर ने गलत दवाइयां दे दी थी। सर, भगवान न करे अगर आपको कभी अपने बच्चे को दिखलाना हो तो क्या आप ऐसे डॉक्टर को दिखलाएंगे? क्या आप कभी भी जोखिम उठाना पसंद करेंगे? भगवान ने आपको सामर्थ्य दिया है, आप किसी भी स्पेशलिस्ट से नहीं बल्कि सुपर स्पेशलिस्ट से उसे दिखाएंगे। इसी तरह जब कभी मुकदमे आदि में फंसते हैं तो एक अच्छे वकील से ही आप सलाह लेते हैं। सर, जब आप डॉक्टर का चयन या वकील का चयन करने में या सामान खरीदने में गुणवत्ता की परख करते हैं, कभी पैसों के कारण समझौता नहीं करते, तो पॉलिसी लेते समय इस नीति को क्यों नहीं अपनाते? मैं समझता हूं कि LIC एजेंसी भी एक अच्छा प्रोफेशन है, इसलिए इसमें लेन देन करने से पहले आपको एक अच्छे प्रोफेशनल से ही लेन देन करना चाहिए जो आपको अच्छी तरह से सेवा भी दे सके। सर, एक बात हमेशा दिमाग में रखें कि LIC पॉलिसी एक लंबी अवधि तक चलने वाली पॉलिसी है और रिबेट आप सिर्फ एक बार लेते हैं। एक बार रिबेट के पैसे ले लेने के बाद आप तो भूल जाते हैं, लेकिन वह देने वाला कभी नहीं भूलता। वह हमेशा ये सोचता रहता है कि इन्होंने मेरी कमाई के पैसे खा लिए हैं। इसलिए कभी भी ऐसे एजेंट के दिल में वह प्यार, वह सेवा भावना आ ही नहीं सकती जो उस एजेंट के दिल में आएगी जिससे आपने रिबेट के पैसे नहीं मांगे। एक बात और कहता हूं, बीमा कराने वाला तो रिबेट के पैसे लेकर खर्च कर चुका होता है, लेकिन भगवान न करे अगर उसे कुछ हो जाता है तो अक्सर एजेंट उस परिवार को सेवाएं नहीं देते हैं, उससे मुंह मोड़ लेते हैं और ऐसे समय में परिवार के लोगों को खुद ही सारा काम करवाना पड़ता है। हम लोग जब ऐसे केस को देखते हैं तो हमें खुद ही दुख होता है और अगर हम उस एजेंट से पूछते हैं कि तुम अपनी सेवाएं क्यों नहीं दे रहे हो इस काम में, क्यों तुम इस काम में दिलचस्पी नहीं ले रहे हो, तो उसका एक ही जवाब होता है कि सर, हमने तो इस केस में कमाया ही क्या है, हमने तो जितना कमाया था उससे ज्यादा तो वे हमसे ले चुके हैं और अब और अपना समय और अपनी ऊर्जा क्यों बर्बाद करें। सर, अब आप स्वयं निर्णय लें कि अगर आपको कोई ऐसा व्यवसाय करना पड़े जहां पर लाभ ग्राहक ही ले पाए तो आप क्या करेंगे? क्या आप अपने व्यवसाय में सफल हो पाएंगे? सर, हम लोग तो ग्राहक को भगवान का रूप मानते हैं, उसकी पूजा करते हैं, सेवा भावना मन से आनी चाहिए। लेकिन सर, ऐसा नहीं लगता जब भगवान अपने भक्तों के बच्चों के भोजन का हिस्सा ले लेता है तो भक्त अपना और अपने परिवार का क्या करेंगे? भगवान तो देने वाले होते हैं, लेकिन वैसे भगवान कैसे ऐसे आदर और सेवा प्राप्त कर सकते हैं जो भक्तों के ही पैसे ले लें? इसलिए सर, आप सेवा और आदर पाएं, आपको सब कुछ मिलेगा, आप सिर्फ रिबेट को भूल जाएं।
मित्रों, आप भी इस प्रकार से अपने मित्रों को समझा सकते हैं जो रिबेट मांगते हैं। इसके अलावा कुछ और भी तरीके हैं जिन्हें अपनाकर आप रिबेट की इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। इसकी जानकारी दो अन्य वीडियोस में मैंने दी है, जिन्हें देखकर आप लाभ उठा सकते हैं और उनका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप इन्हें देख सकते हैं और उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक और ऑब्जेक्शन हैंडलिंग वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे कि भविष्य में आने वाले समय में पैसे का मूल्य गिर जाएगा और ऐसे में LIC में इन्वेस्टमेंट करने का क्या फ़ायदा। दोस्तों, इस ऑब्जेक्शन का हम सॉल्यूशन कल की वीडियो में देखेंगे और कल इसी समय दोबारा मिलते हैं। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।